C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ सत्तासी, पाठ उन्नीस, मिलकर पढ़िए, शीर्षक आउट। छुट्टी का दिन था, जीत और बबली सुबह से खेल रहे थे। उन्होंने कई सारे खेल खेले, दोनों ने रस्सी कूदी, फिर छुपन छुपाई खेली, उसके बाद गिल्ली डंडा खेला। इस पृष्ठ पर तीन चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र दाईं ओर ऊपर बनाया गया है, जिसमें जीत और बबली रस्सा टापते हुए नज़र आ रहे हैं। दूसरा चित्र इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में बनाया गया है, जिसमें बबली पेड़ के पीछे छुपी हुई है और जीत उसे ढूँढने की कोशिश कर रहा है। पृष्ठ पे दाईं ओर नीचे बने हुए चित्र में गिल्ली डंडा खेलते दिखाए गए हैं। पृष्ठ अट्ठासी। बबली ने क्रिकेट खेलने के लिए कहा। जीत गेंद फेंकने के लिए तैयार हो गया। जीत ने गेंद फेंकी। बबली ने ज़ोर से बल्ला घुमाया। गेंद मोहित के आँगन में चली गई। मोहित के घर ताला लगा हुआ था। जीत और बबली का खेल रुक गया। बबली बोली कि उसे गेंद बनानी आती है। उसने जीत से कपड़े, कागज़ और पन्नी लाने को कहा। वो खुद भी ये सब ढूँढने लगी। दोनों ने खूब सारी कतरनें और पन्नियाँ इकट्ठी कर लीं। बबली सुतली का टुकड़ा भी ले आई। इस पृष्ठ पर दो चित्र बनाए गए हैं। पहला चित्र ऊपर है, जिसमें बबली, जीत और उनका एक साथी क्रिकेट खेलते हुए नज़र आ रहे हैं। बबली ने बल्ले से जोरदार शॉट लगाई और गेंद हवा के रास्ते दूर चली गई मोहित के आँगन में। इस पृष्ठ पर नीचे दूसरा चित्र बनाया गया है, जिसमें जीत, बबली और उनका एक साथी गेंद बनाने की सामग्री इकट्ठा कर रहे हैं। पृष्ठ नवासी। बबली ने उन सबको मिलाकर एक गोला बनाया। गोले को सुतली से कस दिया। दोनों की पसंद की गेंद बन गई। खेल फिर से शुरू हो गया। इस बार बबली ने गेंद उठाई, जीत ने बल्ला उठाया। बबली ने गेंद फेंकी, जीत ने ज़ोर से बल्ला घुमाया, गेंद खुलकर हवा में फैल गई।
बबली ने उछलकर एक कपड़ा पकड़ लिया। बबली उछल उछल कर आउट आउट चिल्लाने लगी। वो हाथ में कपड़ा लेकर आउट आउट कहते हुए दौड़ी। साभार, बरखा, क्रमिक पुस्तकमाला NCERT इस पृष्ठ पर तीन चित्र बनाए गए हैं। पहला चित्र पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर बनाया गया है, जिसमें बबली गेंद के ऊपर सुतली बांधते हुए उसे बनाते नज़र आ रही है। दूसरा चित्र पृष्ठ के बीच में दाईं ओर बनाया गया है, जिसमें जीत बबली द्वारा फेंकी गई गेंद को अपने बल्ले से ज़ोर से हिट करता हुआ नज़र आ रहा है और बॉल हवा में फटती हुई नज़र आ रही है। तीसरा चित्र इस पृष्ठ पर नीचे दिखाया गया है, जिसमें बबली उस बॉल के चीथड़ों में से एक कपड़े का टुकड़ा हाथ में पकड़कर आउट आउट चिल्लाते हुए दिखाई गई है। पृष्ठ नब्बे।
बातचीत के लिए। बातचीत के बाद इन प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। एक, जीत और बबली ने कौन-कौन से खेल खेले? दो, आप कौन-कौन से खेल खेलते हैं और किसके साथ खेलते हैं? तीन, बबली ने गेंद बनाने में कौन-कौन सी वस्तुओं का उपयोग किया? चार, अगर आप अंपायर होते तो क्या जीत को आउट देते? शब्दों का खेल। एक, कहानी की घटनाओं को देखिए। उन्हें सही क्रम से लगाने के लिए अंकों को शब्दों में लिखिए। इस पृष्ठ पर छह चित्र दिए गए हैं, जो कि कहानी को अलग-अलग क्रम से दर्शा रहे हैं। आपको उनके सही क्रम को गिनती के सही क्रम से मिलाकर गिनती का नाम भी लिखना है।
पृष्ठ इक्यानवे।
दो, यहाँ दिए गए खेलों के बारे में जानकारी इकट्ठी कीजिए और लिखिए। यहाँ पर दो तालिकाएँ दी गई हैं, जिनके शीर्षक हैं खेल का नाम और आप किस नाम से जानते हैं। खेलों के नाम हैं कबड्डी, छुपन छुपाई, पिट्ठू, गिल्ली डंडा और कंचा।
खोजें जाने। अखबार में से खोजकर अपनी पसंद के किन्हीं दो खिलाड़ियों के चित्र काट कर यहाँ दी गई जगहों पर चिपकाइए। घर में किसी बड़े व्यक्ति से इन खिलाड़ियों के बारे में पूछ कर आइए और कक्षा में इन खिलाड़ियों के बारे में बताइए।
पृष्ठ बानवे। पोशम पा भई पोशम पा सारे गामा सारे गा, आओ मिलकर खेलें खेल, छुपन छुपाई छुक छुक रेल, हंसना है मुस्काना है, फूलों सा खिल जाना है। साभार एकलव्य। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है जो पृष्ठ पे बाईं ओर ऊपर बना है। इसमें तीन बच्चे पोशंपा भई पोशंपा का खेल खेलते हुए नज़र आ रहे हैं।
अब खेलों के नाम को उनके लिए आवश्यक वस्तुओं से मिलाइए। यहाँ पर बाईं ओर विभिन्न खेलों के नाम लिखे हुए हैं। बैडमिंटन, गिल्ली डंडा, कंचा, क्रिकेट और फुटबॉल। और दाईं ओर इन सभी खेलों में प्रयोग होने वाले खेल की वस्तुओं के चित्र बने हैं। वस्तुएँ हैं चिड़ी, फुटबॉल, बल्ला, कंचा और गिल्ली। आपको खेल के नाम को उनमें प्रयुक्त होने वाली वस्तुओं से रेखा खींचकर मिलाना है।
शिक्षण संकेत।
बच्चों को खेल गीत पढ़कर सुनाइए और उसके बाद अपने साथ गाने को कहिए। अगर पर्याप्त स्थान हो तो बच्चों को यह खेल भी खेलने दे सकते हैं। यह सुनिश्चित करें कि खेल में सभी बच्चों को भाग लेने के समान अवसर मिले।
पृष्ठ तिरानवे। मिलकर पढ़िए। शीर्षक, खेल संध्या। संध्या को हम खेलने जाते, मित्रों संग आनंद मनाते, कभी दौड़ना और उछलना, कभी गेंद के खेल खेलना, कभी कबड्डी खो खो खेलें, गुट्टे आँख मिचौनी खेलें, गिल्ली डंडा सबको भाता, सतोलिया भी मज़ा दिलाता, या फिर पेड़ों पर जा चढ़ना, या हंस हंस के बातें करना। जब अंधेरा होने लगता, सबको कुछ डर लगने लगता।
तब हम घर को वापस आते, कल खेलेंगे ये कह जाते। लेखक राकेश चंद्र। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें शाम के समय बच्चे खेलते हुए दिखाए गए हैं। एक बालक और बालिका पेड़ के तने पर चढ़े हुए हैं, जबकि दो बालक एक दूसरे की ओर गेंद उछाल रहे हैं और वो उसे पकड़ रहे हैं। एक बालक और बालिका लुका छिपी का खेल खेल रहे हैं, जबकि दो बालक गिल्ली डंडा खेल रहे हैं। पृष्ठ चौरानवे, चित्र और बातचीत, शीर्षक मित्रों के साथ। इस पृष्ठ पर एक चित्र बनाया गया है, जिसमें तीन पात्र एक मेज के ऊपर नाचते हुए नज़र आ रहे हैं।
शिक्षण संकेत। बच्चों से चित्र में दर्शाए गए कामों, नृत्य करना, तबला बजाना, ताली बजाते हुए उत्साहवर्धन करना, आनंदित होना आदि के बारे में बातचीत कीजिए। बच्चों को उनके स्थानीय नृत्य, गीत, वाद्य यंत्रों के बारे में बताने के लिए प्रोत्साहित कीजिए। बच्चों की भाषा में लोक गीतों को गाने के लिए, मिलकर लोक नृत्य करने के लिए और लोक वाद्य यंत्रों को कक्षा में बजाने के लिए आमंत्रित कीजिए। इससे बच्चों की स्थानीय संस्कृति को बढ़ावा मिलेगा।
पृष्ठ पिचानवे। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर तीन चित्र बनाए गए हैं। पहले चित्र में घुंघरू दिखाए गए हैं। दूसरे चित्र में कान में पहने जाने वाली बाली को दिखाया गया है। तीसरे चित्र में हाथ में पहनने वाले कंगन को दिखाया गया है। इसके ठीक नीचे एक और चित्र बनाया गया है, जिसमें एक बालक तबला वादन करता हुआ नज़र आ रहा है। बाकी के बच्चे और बड़े ताली बजाकर उसका अभिवादन कर रहे हैं। उन्हें तबला वादन बहुत अच्छा लग रहा है।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.